मारुति सुजुकी ने अपनी तीन हैचबैक कारों को रिकॉल करने यानी वापस बुलाने का फैसला किया है। जी हां, टॉप सेलिंग कारों में से एक वैगनार के साथ ही सिलेरियो और इग्निस की ब्रेक असेंबली पिन में आई खराबी की वजह से इन हैचबैक कारों की 9925 यूनिट को वापस बुलाने का फैसला लिया है। इस साल 3 अगस्त से 1 सितंबर के दौरान मैन्यूफैक्चर इन कारों को रिकॉल कर इनके रियर ब्रेक में आई खराबी को दूर किया जाएगा। मारुति सुजुकी अपनी इन तीनों कारों के डिफेक्टेड ब्रेक वाले मॉडल मालिकों को मैसेज और कॉल के जरिए जानकारी दे रही है और उन्हें नजदीकी शोरूम आने को कहा जाएगा। रियर ब्रेक में खराबी। मारुति सुजुकी ने वैगनार, इग्निस और सिलेरियो के 3 अगस्त से 1 सितंबर के दौरान बने मॉडल के बायर्स को एक घोषणा पत्र के जरिए कहा है कि इन कारों के रियर ब्रेक असेंबली पिन में आंशिक खामी आई है और जरूरत पड़ने पर इसे बिना किसी चार्ज के ठीक किया जाएगा। कंपनी को लगता है कि रियर ब्रेक में आई खामी से अलग तरह की आवाज निकल सकती है और लंबे समय तक इसे ठीक किए बिना चलाने से ब्रेक परफॉर्मेंस पर असर पड़ सकता है। ऐसे में जिन लोगों के पास इन तीनों कारों के मॉडल हैं, उन्हें नजदीकी सर्विस सेंटर या वर्कशॉप पर जाकर अपनी कार के रियर ब्रेक चेक कराने चाहिए। मारुति की इन कारों के दाम। आपको बता दें कि भारत में हैचबैक सेगमेंट में मारुति सुजुकी वैगनार का बोलबाला है और इसकी सबसे ज्यादा बिक्री होती है। मारुति सुजुकी वैगनार की कीमत पाँच दशमलव चार सात लाख रुपए से लेकर सात दशमलव दो शून्य लाख रुपए तक है। वहीं सिलेरियो मारुति सुजुकी की सबसे ज्यादा माइलेज वाली कार है, जिसके सीएनजी वेरिएंट्स को एक किलोग्राम सीएनजी पर करीब 36 किलोमीटर तक चला सकते हैं। मारुति सुजुकी सिलेरियो की कीमत पाँच दशमलव दो पाँच लाख रुपए से लेकर सात लाख रुपए तक है। वैगनार और सिलेरियो पेट्रोल और सीएनजी ऑप्शन में है। इसके बाद मारुति सुजुकी की प्रीमियम नेक्सा डीलरशिप पर बिकने वाली इग्निस हैचबैक की कीमत पाँच दशमलव तीन पाँच लाख रुपए से लेकर सात दशमलव सात दो लाख रुपए तक है। ये सभी एक शोरूम प्राइस है।